Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एक Moral story और आज की जो स्टोरी है the faithful mongoose, यानी एक वफादार नेवला। मंगूस का मतलब होता है नेवला। Once there lived a woman in a village. एक बार एक गांव में एक औरत रहती थी। She had a pet mongoose. उसने एक क्या किया था, नेवले को पाला हुआ था। उसके पास एक पालतू नेवला था। It was brought by her husband. जे उसके पति द्वारा लाया गया था। They had a small baby. उनका एक छोटा सा बच्चा भी था। The baby used to play with the mongoose. जो छोटा बच्चा था वो नेवले के साथ खेलता था। One day she went to the market. एक दिन वह औरत बाजार में चली गई। She went to the market का मतलब होता है एक दिन वह बाजार में चली गई। She asked her husband to take care of the baby. उसने अपने पति को बोला कि बच्चे का ध्यान रखना। Her husband also left for the city with a friend. उसका पति भी अपने दोस्त के साथ बाजार में चला गया। He left the baby in the care of the mongoose. पति ने क्या किया, बच्चे को नेवले की देखभाल में रख दिया। The baby was lying in the bed. Baby bed पर पड़ा था। बेबी यानी बच्चा बेड पर लेटा हुआ था। By chance a snake enter the house. By chance का मतलब होता है अचानक से एक सांप घर के अंदर घुसा। एंटर का मतलब होता है घुसा। It crawled forward to attack the baby. और रेंगता हुआ बच्चे के पास गया बच्चे पर हमला करने के लिए। The mongoose spotted the snake. Mongoose ने किया, मंगूस यानी नेवले ने क्या किया, स्पॉटेड का मतलब होता है देखा। नेवले ने सांप को देख लिया। There was a fierce fight between the mongoose and the snake. There was a fierce यानी उन दोनों के बीच, फाइट का मतलब होता है झगड़ा, फायरस का मतलब होता है खूंखार। उन दोनों के बीच खूंखार लड़ाई हुई नेवले और सांप के बीच। The snake was killed and the baby was saved. सांप मारा गया और बेबी को बचा लिया गया। After some time the woman returned from the market. कुछ समय के बाद जो औरत बाजार से वापस आ गई। She noticed blood stains on the mouth of the mongoose.
She notice, notice का मतलब होता है उसने देखा, ब्लड स्टेन्स का मतलब होता है खून के धब्बे। उसने नेवले के मुंह पर खून के धब्बे देखे। She thought that the mongoose had killed her baby. उसने सोचा कि शायद मंगूस ने यानी नेवले ने उसके बच्चे को मार दिया है। In a fit of anger she killed the mongoose. In a fit of anger का मतलब होता है क्रोध में आकर she killed the mongoose, उसने नेवले को मार दिया। But when she enter the room, किंतु जब वह अंदर गई, she found the baby quite safe, उसने बच्चे को सुरक्षित देखा। A dead snake lay near the bed, एक मरा हुआ सांप बच्चे के बेड के यानी बिस्तर के पास पड़ा हुआ था। She was filled with remorse but it was too late. She was filled with remorse यानी उसको पछतावा हुआ, but it was too late, किंतु अब बहुत देर हो चुकी थी। मोरल, मोरल यानी शिक्षा। Think before you leap, hindi है इसकी, छलांग लगाने से पहले सोचें। इसका मतलब है कि हमें कोई भी कार्य करने से पहले उसके परिणाम के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए, वरना फिर पछताने से कुछ नहीं होता है अगर कुछ गलती हो जाए। जैसे उस औरत ने गलती से नेवले को मार दिया जिस नेवले ने उसके बच्चे को बचाया था। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा। अगर आप इसी तरह की और स्टोरीज देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। So thank you for watching, have a nice day.